नमस्कार, मैं हूं परितोष कुमार और आप देख रहे हैं TD news पर TD Corruption. और आज इस एपिसोड में हम आपको बता रहे हैं कि सृजन महिला विकास समिति की चार करोड़ से अधिक मूल्य की संपत्ति ईडी ने जब्त कर लिया है। दरअसल सृजन घोटाले में प्रवर्तन निदेशालय ने सृजन महिला विकास सहयोग समिति की चार करोड़ से अधिक की संपत्ति जब्त की है। बुधवार को की गई इस कार्रवाई में ईडी ने बारह फ्लैट, पांच जमीन के प्लॉट और मकान के साथ कार और बैंक अकाउंट जब्त किए हैं। आपको बता दें कि ईडी ने अपनी कार्रवाई prevention of money laundering act के तहत की है। निदेशालय ने मिली जानकारी के अनुसार भागलपुर में चलने वाली सृजन महिला विकास सहयोग समिति द्वारा अफसरों और बैंक कर्मियों के साथ अन्य की मिली भगत से अवैध तरीके से सृजन के बैंक खातों में सरकारी फंड का ट्रांसफर किया गया है। यह राशि आरटीजीएस पासबुक चेक के जरिए ट्रांसफर की गई थी। आपको बता दें कि बिहार सरकार ने सीबीआई को सौंप दी थी यह जांच। जी हां, दरअसल इस मामले के प्रकाश में आने के बाद इस मामले की जांच राज्य सरकार ने सीबीआई को सौंप दी थी। सीबीआई की प्राथमिकी के आधार पर प्रवर्तन निदेशालय ने इस मामले में जांच शुरू की थी। निदेशालय ने इसके पूर्व बीते वर्ष भी सृजन मामले में 14 करोड़ रुपए मूल्य की संपत्ति जब्त की थी। यह संपत्ति सरकारी अधिकारियों, बैंक अफसरों और सृजन की सचिव मनोरमा देवी की थी। खबरों को आगे बढ़ाते हुए हम आपको बता दें कि तीन करोड़ से अधिक मूल्य के 12 फ्लैट, पांच जमीन के प्लॉट और मकान जब्त किए गए हैं। जानकारी के अनुसार कल की गई कार्रवाई में ईडी ने लगभग तीन करोड़ रुपए मूल्य के 12 फ्लैट, सतासी लाख रुपए मूल्य के पांच जमीन प्लॉट, कुछ मकान, ग्यारह लाख से अधिक मूल्य की स्कॉर्पियो कार और बैंक खाता है जिसमें एक करोड़ बीस लाख रुपए हैं जिसे जब्त किया जा गया। आपको बता दें कि कुछ ही दिनों पहले बिहार सरकार ने सृजन से जुड़े मामले में ही भागलपुर के तत्कालीन सिविल सर्जन की पेंशन जब्त कर ली थी। इस मामले में बिहार सरकार के कई अफसर अब तक नप चुके हैं। अब देखना यह है कि ऐसे भ्रष्टाचारियों पर आगे की क्या कार्रवाई होती है। फिलहाल आज के TD Corruption एपिसोड में इतना ही। आप देखते रहें TD news. नमस्कार।